गुड मॉनिक स्टुडेंट्स आज का अपना विशे रहेगा राग बागेश्वरी की स्वरलीपी का अंत्रा इसे पिछले वीडियो में मैंने आपको राग बागेश्वरी की स्वरलीपी में स्थाई करवा यह सीबीसी के अकॉर्डिंग छह नंबर की होती है तो जब सथाय और अंत्रा दोनों एक साथ लिखते हैं तभी ही छह नंबर माने जाते हैं अथ्वा अगर आप आधा कारी करते हैं तो उसमें टीचर के उपर डिपेंड करता है कि वह आपको स्वरलीपी के कितने नंबर इसलिए मैंने आधी स्वरलीपी करवाई क्योंकि उसमे वीडियों कराएंगे राग भीम पलाशी की स्वरलीपी के दुरुथ ख्याल का अंत्रा जिसके पिछले मैंने बता दिया थे कि स्वरलीपी क्या होता है किसी भी गीत को आगश की उपर लिख देना लीपी में ढाल देना भाशा क्या होती है बाशा जो हम एक दूसरी के साथ तो भीचारों को आधान परदान करते हैं उसको कागत सबस्ते। पर लिखने का धंग भाशा कहरा हूसा लिपी जो लिखने को सवरलिपी कया है, आज बात करेंगे अंत्रा चाहिए है उसमें जो दो लाइन उसमें दो लाइन इसमें है रृणी बॉसित्रा मात्राओं की ताल के जो लिखे उसके नीचे अपने को एक एक सुर्ण को एड़क्त करना पढ़ेगा और उनकी नीचे वह बोल्ड बेगे इसके बोल है कि इसके जगत सकल जगत के जीवन जीवन धन प्रभू एक लाइन होगी सकल जगत के जीवन धन प्रभू करत क्रपा करत क्रपा नित यहां पर यहां पर जाता एक सुन दर है यहां काफिये की मिलान होते हैं किसी और गाने के जो बूल होते हैं उसमें इनकी साथ है तो यह गालने के बोल में एक एक बोल एक एक स्वर के नीचे सेट किया जाता है लीपी के अंदर जिसको बंदिश का जाता है तो यह अब किसमें सेट करेंगे सोला मात्राओं की पहले तो ताल के पूरे सारे बोल निकली एक दू पीक चार पांट छे साथ आठ नो दस ग्यारा आरे तेरे चोज़र अंदर और यह सोला अब कि सोले मात्रा होगे ताल की जिसमें तीन ताल के बोल होते हैं वो बोल तबले पर पले के जाएंगे उसके साथ गाने वाला अपनी बूल एरजस्ट करेंगे इसके सब्सक्राइब बना देते हैं चार मात्राओं के चार भाग कि पूल अलग अलग मात्राओं के नीचे लिए इसमें यहां पर लिखना पड़ेगा आपको क्या अन्तरा तो इसमें नोई मात्रा से स्टोर स्टार्ट हो जाएगा पैनी पैनी साथ में इनको को मल कर देते हैं क्योंकि भीनिपलास में गय और्नी का पर्योंग जब किह जाएगा तो दोनों गय और्नी प्रियो कि जाएगा नौई मात्राओं जो खाली होता है इसको लिखते हिने का गाली कि दुश्री मात्रा और पहलती मात्रा शम आना जाती है अप लिखनी покуп शिरत पैनी हैं अगर बोलने में याद करेंगे तो पैनी पैनी सासा अब इसके नीचे यह बोल सेट करेंगे सकल सकल जगत के जी यहां तक आ गया जी तक अब आगे वाली जो लाइन है एक दो तीर चार पांचे साथ यह इस वाले पार्ट्स में आएगे सकल पैनी सासा उसके बाद क्या आएगा यह जो बोल होगए पैनी मातरा इसके नीचे सकल जगत के जीवन धन रभू यह लिख़ जाएंगी इसमें पिर इसके बाद पैनी सागए पैनी मातरा इसे कहाएगा पैनी सागर्य रेड रे सागर्य सा-इसमें य expense कर जाएगा पैनी पेंशार इसके नीचे जीवन यहों तक आ गए थे सकल जगत के जीवन यह इसके नीचे जीवन धन हो गए जीवन धन अब यह बचा प्रभू यह हमें इन चारों के निचे अड़ेस्ट करना है इसमें क्या जाएगा इसमें आज जाएगा तो यह आवगर है आतला इसकी अवाज जहां तबाएगी प्रभू वड़ियों की मात्रया है यह वादा तो यह क्या बने आज जगत के जीवन धन प्रभू यह लाएने राग भीमप्रासिक एंत्रा में बोलने के लिए पैनी साथा पैनी पैनी साथा साथा पैनी सागरेरे लाएने के लिए शकर जगत के लाएने ने के लोस साथ जगत के जीवन धन प्रभू पैनी पैनी साथ कौन रे रे साथा यह सा都是 एह किसके होंगे तार्शप्त के स्वर्प्रयोके लाएंगे इसके बाद सारे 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 मीनी ध्यापे मीनी ध्याप्षा इस में को मबन करते हैं हुआ ही अविश की नीचे यह और करत करपा इसके आगे वाला लाइन क्या होगा यह एगा सा लिखाजा इसको ताकि जिंए निन दो फिर क्या होगा तो आप उसमें देखेंगे स्थाइब जाके तुकिंए इसको कॉमल करें अब के पूरी स्वार लिपी स्वार का में जो भी और नीए उनको कॉमल कर दे जाए जो तार शब्तक के तार सब्तक के स्वर बना दिआगे जो नंदल सब्द किया मंदल सब्दक के सब्दोन में इसमें कर और दुसित- अब सब्सक्राइब कर दोनों मिलाके लिखेंगे तभी कोई स्वरलिपी पूरी होती है चैनल नम्बर की तभी होती है साथ रहां कोई शिरागों कोई विशेश के अधंठी जो स्वरलिपी नहीं आप लिखतो रहेगा जैसे बाइदिवे इसमें नी कोमल है अगर मैं इसमें यह चिन हटा देता हूं तो अब यह बीमपलाशी रहा किस और लिपी नहीं क्योंकि अब इसमें नी शुद्ध हो गया नी शुद्ध परियोग करते ही क्या होगा इसकी दुनी चेंज हो जाए हमने क्या क्या है यह दुन को कागस पर लिखा गया है इसको पड़ करके आज भी मुजिशिंज बहुस्य मुजिशिशन ऐसे हैं जो अप उनके पिताजी संगीतकार थे और उन्होंने दुनों को कागस पर लिखके छोड़ा हूँ था और उनको आज के संगीतकर अपने पिता की बनाएवी दुन को दरले से बढ़ी अडंक से बना करके फिल्म इंडिस्ट्री प्रियोग करें तो गाने ऐसे लिखे जाते हैं फरक इतना दुन लिखना हो तो में गाले के लाइन नहीं होगी बस इसमें क्या होगा दून यह बना ले करेंगे तो वही दुन लिखे लेगी जो स्वक्ति ने बनाई थी इसलिए इसको स्वर लीपी का जाता है दूसरी बासा में इसको बंदिश भी का जाता है चात में अगली बात बता रहा हूं आखरी बार कि सब लिखना बहुत जरूरी है यह इंट्रोडेक्शन है कि लिखना पड़ेगा जाता है और दूर्त ले में भी गाया जाता है इसलिए यहां पर लिखना पड़ेगा कोन सी लाइमे का रहे हैं कोन सी सपीड में गा रहे स्टाई या आंतरा जोवजी लेति सब्सक्राइंस साहं राएं है कि आसे की लाएंगे द्सक्रा ऑफ पर से मिन विर्गेंगे लिखना है सोना मात्रा लिखने कबाद तो आप इस दिए चिन भी लंगा सकते हो निचिन जिस अ निचित समका दूसरी ताली नउ मात्रा खाली और यह तीरी मात्रा पर तीसरी ताली it पूर लिख अब इसको कहां से श्टार्ट और नोई मात्रा शुरू किया गया अलगारलीम होते हैं कोई किसी दुर्थ ख्yाल कुर 12 मात्रा सुरू करता है को इसाती मात्रा सुरू करता है यह गाने वाले के उपर अपनी बंदिश को देखते वे खुद के व peoples होते हैं इस brain काउर्ट के आप इसको एक बार सुनेंगे पढ़ेंगे और फिर लिखके देखेंगे तो भूल नहीं पाएंगे और बहुत आसान है सबसे बड़ी बात किसमें समय कम से कम लगता है जो हम और काम करेंगे जैसे जियून पर इसे लिखने लगए और या कोई और परिभासा लिखने लगता ह इसमें टाइम नहीं लगता है आप एक बार इसको लिखके और कागस पर लिखके चार पांस बर देखें लेकिन बाद में हर दो तिन बाद आपको कागस पर लिखके रिपीट करना पड़ेगा तब ही आपको याद रह पाईए और आप इसमें भूल जाएंगे और दूसरे कौन का इसमें परीजेवाद करें अब आपके शलबस में नाटे शास्त्र है और तीन जीवन परीशे बाकी अगले वीडियो में नाटे शास्त्र जीवन परीशे में से कोई एक वीडियो मनाने कोशी करता हूँ तब तक आप इनको देखिए पढ़िए लिखिए और यदिजी दनने वाद.